हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं दीपक और आप देख रहे हो Dipak Shelar यूट्यूब चैनल को। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले SBI YONO एप्लीकेशन के रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में कुछ चेंजेस हुआ है, इसके बारे में SBI ने एक अपडेट लाया है उसी के बारे में। दोस्तों हालांकि पहले रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसेस कैसा था, नॉर्मली आप लोग रजिस्टर करने जाते थे, आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आता था और सिंपली रजिस्टर होता था। बट यहाँ पे SBI ने इसमें कुछ अपग्रेडेशन लाया है, यहाँ पे कुछ अपडेट लाया है। यहाँ पे SBI ने अपने एप्लीकेशन में अपडेट लाया। SBI ने अपने ट्विटर हैंडल पे ऑफिशियली यहाँ पे एक ट्वीट किया। कल के डेट में SBI ने एक ट्वीट किया, उसका स्क्रीनशॉट मैं यहाँ पे शेयर कर दूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो SBI ने अपनी सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए एक अपडेट लाया है, उसी के बारे में SBI ने इसके ऊपर डिस्कस किया। बहुत सारे वीडियो मैंने इसके बाद सर्च किए, बहुत सारे एप्लीकेशन मतलब सॉरी बहुत सारे आर्टिकल्स मैंने सर्च किया, तो मुझे गूगल पे कुछ आर्टिकल्स पढ़ने में मिले, कुछ वीडियोज मैंने देखने के बाद फाइनली ये वीडियो बना रहा हूँ। बहुत सारे लोगों ने कहा है कि बाबा चेंजेस हुआ है, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में चेंजेस हुआ है, बट रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में कुछ भी चेंजेस आज के दिन में तो मेरे को देखने को नहीं मिलता। अगर आप लोगों को दिख रहा है तो आप यहाँ पे कमेंट में जाके मुझे बता सकते हो कि बाबा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में चेंज हुआ है। नॉर्मली एज इट इज उसी तरह से रजिस्ट्रेशन हो रहा है जैसे पहले होता था, मोबाइल बैंकिंग के थ्रू या फिर इंटरनेट बैंकिंग के लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल के भी आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसेस आ रहा है। साथ ही साथ डेबिट कार्ड से रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसेस आ रहा है, साथ ही साथ आपके अकाउंट डिटेल से रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसेस एज इट इज आ रहा है। SBI की तरफ से बोला गया है, इवन बहुत सारे वीडियोज में, बहुत सारे यहाँ पे आर्टिकल्स में लिखा गया है कि बाबा यहाँ पे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में आपका मोबाइल डिवाइस वेरिफिकेशन का यहाँ पे प्रोसेस ऐड कर दिया। मोबाइल डिवाइस वेरिफिकेशन एक्चुअल में क्या होता है इसके बारे में सबसे पहले छोटा सा क्विकली बता देता हूँ। मोबाइल डिवाइस वेरिफिकेशन आप लोगों को पता होगा, कोई भी यूपीआई एप्लीकेशन में आप जब रजिस्टर कर सकते हो, जैसे गूगल पे या फिर फोन पे में रजिस्टर करते हो तो आपके मैसेज के थ्रू, आपके मोबाइल के थ्रू एक मैसेज जाता है, आपके रजिस्टर्ड डिवाइस के थ्रू एक मैसेज जाता है, उसे बोलते हैं मोबाइल वेरिफिकेशन, मतलब डिवाइस वेरिफिकेशन। मतलब क्या होता है, आपको जिस डिवाइस में आपका एप्लीकेशन ऑन करना है उसी डिवाइस में आपका सिम कार्ड होना चाहिए और उसकी मदद से एक मैसेज आता जाता है और उसके थ्रू ही यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होता है, तो इसे बोलते हैं डिवाइस वेरिफिकेशन। तो ये डिवाइस वेरिफिकेशन का फीचर ऑलरेडी बहुत सारे बैंक ऑलरेडी यूज करते हैं, जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक आई मोबाइल एप्लीकेशन में यहाँ पे ये फैसिलिटी यूज करते हैं। अगर आपको रजिस्टर करना है, स्टार्टिंग में लॉगिन करना है, तो उस समय आप लोगों को मोबाइल नंबर आपके रजिस्टर डिवाइस को रजिस्टर करना पड़ता है। सिंपली एक मैसेज आता है और उसके थ्रू वो डिवाइस रजिस्टर होता है। सेम प्रोसेस SBI ने लाया है, बट मैंने मेरे एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल किया। पहले तो मैंने मेरे एप्लीकेशन को अपडेट किया, अपडेट करके देखा तो यहाँ पे कुछ भी चेंजेस नहीं आ रहे थे। फिर मैंने मेरे एप्लीकेशन को पूरी तरह से अनइंस्टॉल किया, अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल किया, बट फिर भी मुझे रजिस्ट्रेशन करने के लिए डेबिट कार्ड के थ्रू इजीली रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस मिल रहा था। मैंने नेट बैंकिंग डाला या फिर उसके बाद यूपीआई पिन, मतलब मुझे जो पिन सेट करना है वो पिन डाला और उसके बाद ओटीपी डाला, तो सिंपली रजिस्ट्रेशन हो गया, बट मुझे तो कुछ चेंजेस नहीं दिखा। बट यहाँ पे SBI की तरफ से कहा गया तो आने वाले एक दो दिन में शायद से मतलब और एक दूसरा अपडेट आके इसमें यहाँ पे उन्होंने जैसे कहा उस तरह से चेंजेस हो सकते हैं रजिस्टर में।
आप लोग एक बार कमेंट करके मुझे बता देना कि बाबा आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में कुछ चेंजेस मिले या नहीं मिले या as it is same registration हो रहा है। बस आज के इस वीडियो में इतना ही। यही अपडेट के बारे में मुझे आप लोगों के साथ जानकारी शेयर करनी थी, इसलिए मैंने छोटा सा वीडियो बनाया। बस इस वीडियो में इतना ही। मैं ऐसे इंटरेस्टेड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। तो ऐसे वीडियोस पाने के लिए क्या करना पड़ेगा, बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना पड़ेगा और आगे आने वाले बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करना पड़ेगा। बस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।